हेलो दोस्तों, वेलकम टू exam time. दोस्तों mppsc मुख्य परीक्षा में जो पेपर नंबर फोर होता है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड स्कोरिंग पेपर ये होता है। और दोस्तों ये नीतिशास्त्र से संबंधित पेपर है। आज हम जिस बुक का रिव्यू करेंगे वो है श्री कबीर पब्लिकेशन की बुक। दोस्तों इस बुक में आपको टू मार्क, फाइव मार्क और ट्वेंटी मार्क के सारे प्रश्नोत्तर रूप में आपको यहाँ पर कंटेंट मिलेगा और बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट इनकी जो बुकें हैं वो आती हैं। और दोस्तों इसमें बहुत ही कंसाइज वे में और एक छोटी सी बुक में पूरा जो जैसे हम कहते हैं ना कि गागर में सागर भरने टाइप की जो चीज़ें हैं इसमें यहाँ पे की गई है और आपको अभी ये रिव्यू देखते देखते आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी। और दोस्तों ये जो बुक है इसका जो प्राइस है, एमआरपी जो रेट है ये दो सौ पचास रुपये यहाँ पे लिखा है, बाकी आपको मार्केट में एक सौ अस्सी रुपये में ये अवेलेबल हो जाएगी। और जो अन्य जो लिंक है गुरु, ये हमारे जो वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी और साथ में ग्रुप में भी आपको शेयर कर दी जाएगी। तो हम देख लेते हैं, कुछ यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। और दोस्तों इसमें पूरी आपकी पाँचों यूनिट मिलेगी। जो आपकी फर्स्ट यूनिट है दार्शनिक वाली वो भी इसमें कंप्लीट है और आपकी केस स्टडी भी इसमें कंप्लीट है, तो आप यहाँ पे ये देख सकते हो। बाकी ये जो पीडीएफ है दोस्तों आपको ग्रुप में भी शेयर कर दी जाएगी, वहाँ पे भी आप देख सकते हो। अब यहाँ कुछ टॉपर के सुझाव दिए हैं तो ये आपको पढ़ना है। टॉपर के कुछ सुझाव दिए गए हैं, किस प्रकार से आपको लिखना है, आपकी लेखन शैली में कैसे सुधार आएगा, तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और आप आपको जितनी भी चीज़ें यहाँ पे बताना है वो सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे लिखी है कि किस तरीके से यहाँ पे इस बुक में आपको क्या-क्या मिलेगा देखने को। और आपने कबीर पब्लिकेशन की काफ़ी जो बुकें हैं वो ली होगी, आप जानते हो कि इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत इन्होंने की है। अब देखिए यहाँ पे कुछ ध्यान योग्य बातें हैं तो ये आपको पढ़ना है। ये आपको जो पीडीएफ है वो शेयर कर दी जाएगी। जो इम्पोर्टेंट जो बात है इस बुक की वो आपको हम बता देते हैं। आप देखोगे कि इसमें जो क्वेश्चन आंसर फॉर्म है वो किस प्रकार से डिजाइन किए गए हैं पूरे जो फ्लो चार्ट में, और बहुत ही आसान भाषा, सरल भाषा में आपको समझाए गए हैं। तो जैसे मान लो कि सुकरात है तो सुकरात से किस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है, एक बेसिक क्वेश्चन जो उनके जन्म के बारे में पूछा जा सकता है, उनके बारे में जो उनका जो व्यक्तित्व था उससे संबंधित कुछ क्वेश्चन यहाँ पे आ सकते हैं। उनके कुछ कथन है या कथन आपको दे दिए जाएंगे टू मार्क में और ऐसा पूछ लिया जाएगा कि मुझे अपने अज्ञान का ज्ञान है तो ये किस दार्शनिक ने कहा है, तो इस प्रकार का भी कुछ क्वेश्चन आ सकता है। तो जिस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं और जितने प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इसमें यहाँ पे कवर किए गए हैं और इनकी जो मेहनत है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी। अब ये दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है और इस प्रकार का आप फ्लो चार्ट आप बना के आ सकते हो। आपका अगर फाइव मार्क में क्वेश्चन आता है तो भी आप यहाँ पे इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो लिख सकते हो। सुकरात के सद्गुण के से संबंधित जो पांच नियम दिए गए हैं वो यहाँ पे बताए गए हैं। कैसे आपको टू द पॉइंट आपको एग्जाम में लिखना है तो वैसे ही यहाँ पे बताया गया है। लास्ट में आपको जो प्रैक्टिस सेट है वो भी मिल जाते हैं।
तो बहुत लोगों को दिक्कत आती है कि जो हमें जो एथिक्स है, एथिक्स की जो शब्दावली है वो समझ में नहीं आती है। तो शब्दावली से संबंधित यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो यहाँ दिए गए हैं। और नोट्स बनाने का जो तरीका है, एथिक्स के जो नोट्स बनाने में काफ़ी ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ता है, तो आपको यहाँ नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप सिंपल से इन क्वेश्चन आंसर को आप रट सकते हो अगर आपके पास में समय नहीं है नोट्स बनाने का तो। तो आप देख सकते हो। और इससे आपको दोस्तों एक चीज़ ये समझ में आएगी, जो उत्तर लेखन है वो हमें कैसे करना है, क्योंकि अभी जो क्या है शब्द सीमा कम कर दी गई है, उस हिसाब से आप देखोगे यहाँ पे सारे जो उत्तर हैं वो आपके दस शब्द, पचास शब्द और आपके जो दो सौ शब्द हैं, इस प्रकार के जो क्वेश्चन फॉर्म में आप कैसे लिख सकते हो वो यहाँ सारे बताए गए हैं। कुछ जो क्वेश्चन का आंसर आपको पैराग्राफ में भी लिखना पड़ता है। तो दोस्तों आप देखते चलोगे, और जैसे मान लो कि यहाँ से इसके अलावा और कैसे कैसे प्रश्न बन सकते हैं तो वो यहाँ दिए गए हैं। जैसे सुकरात के अनुसार ज्ञान क्या है, सुकरात की संदेहात्मक जो पद्धति है वो क्या है, इस प्रकार के जो क्वेश्चन हैं। तो आपको यहाँ ये भी समझ में आएगा कि क्वेश्चन किस प्रकार से आ सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो, तो जितने फ्लो चार्ट बन सकते हैं वो यहाँ दिए गए हैं। जैसे आप मान लो कि पाँच अंक का कोई सा क्वेश्चन आया और जैसे प्लेटो के अनुसार दार्शनिक राजा के गुण, अगर आपको जैसे मान लो कम कंटेंट आता है, कम कंटेंट आता है तो आप इस प्रकार का फ्लो चार्ट बना सकते हो वहाँ पर। और इसमें क्या है, जैसे आपको ये जैसे शांत स्वभाव, विवेक, विवेक का प्रेमी, सत्य का प्रेमी, निस्वार्थता, आत्मनियंत्रण, तो ये आप की पॉइंट की पॉइंट याद कर लेते हो, कर लेते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं वो कंप्लीट हो जाती हैं। ये देखिए आप सारे यहाँ पे दिए गए हैं। और अब जो पाँच अंकीय प्रश्न हैं तो केवल आपको पाँच पॉइंट बताना है, तो ये आपको यहाँ पे पाँच पॉइंट मिल जाते हैं इस प्रकार के। ज़्यादा आपको याद नहीं करना है, ज़्यादा चीज़ें याद नहीं रखना है, जितनी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आईएमपी है वो सारी यहाँ पे चीज़ें दी गई हैं। तो दोस्तों आप देखते चलोगे इस प्रकार की चीज़ें हैं, और भी आपको अच्छे से देखना है। ग्रुप में आपको ये पीडीएफ है ये प्रोवाइड करा दी जाएगी, आप अच्छे से बिल्कुल देख सकते हो ये। तो क्वेश्चन आंसर फॉर्म में अगर आप लेना चाहते हो तो ये बुक सबसे ज़्यादा बेस्ट है एथिक्स के लिए। अन्य भी कबीर पब्लिकेशन की अन्य भी बुकें हैं तो वो भी आप देखोगे। अब जैसे यहाँ पे ये दिया है कि जैन मतानुसार अनंत चतुष्टय क्या है, तो ये आप इस प्रकार से फ्लो चार्ट बना के इस प्रकार भी लिख सकते हो एग्जाम में। ये देखिए लगभग आपके सारे यहाँ पे प्रश्न कंप्लीट हो जाते हैं। तो आपको अगर नोट्स बनाने में अगर कुछ परेशानी जा रही है तो आप बिल्कुल ये यहाँ बुक ले सकते हो, आपके नज़दीकी बुक स्टॉल पर आपको अवेलेबल हो जाएगी। अमेजन और फ्लिपकार्ट की लिंक भी आपको यहाँ पे दे देंगे। तो दोस्तों आप देखते चलोगे, एक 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 चीज़ें यहाँ पे बता रहे हैं हम सारी चीज़ें आपको।
मुझे ये जो बुक है काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी क्योंकि इसमें जो चीज़ें हैं वो टू द पॉइंट यहाँ पे दी है। हमें ये ये चीज़ नहीं करना है कि मान लो कि कौन सी चीज़ें इसमें से छोड़ें, इसमें कुछ भी छोड़ने लायक नहीं, सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए ये सारी। अब जैसे यहाँ आलोचना के पॉइंट दिए हैं, ये आलोचना के यहाँ पे आपको पॉइंट मिल जाते हैं, फिर कुछ विशेष करके पॉइंट दिए हैं, तो आपके पूरे यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है चीज़ें इस प्रकार से। अब जैसे यहाँ आप देखोगे ये वाला जो क्वेश्चन है कि गुरु नानक जी का दर्शन, अब इसमें आपको जो मेन मेन जो लाइन है, जो बुलेट पॉइंट है वो दिए गए हैं, बुलेट पॉइंट के अंदर क्या चीज़ें हैं वो भी आपको यहाँ पे बताई गई है। ये देखिए, अब यहाँ पे गुरु नानक जी के दस सिद्धांत दिए गए हैं। बिल्कुल आप इस प्रकार से ऐसा एज it is आप वहाँ पे लिख के आ सकते हो एग्जाम में, आपको अलग से ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। तो अगर आप क्वेश्चन आंसर फॉर्म में यदि देखना चाहते हो, जैसे मान लो आपके पास में कोई भी नोट्स हो, आपको पता नहीं है कि एथिक्स में किस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है, और दोस्तों इसमें जो है आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वो भी इसमें कंप्लीट किए गए हैं, कुछ जो संभावित जो प्रश्न है वो भी इसमें यहाँ पे ऐड किए गए हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो आराम से वीडियो को, आप वीडियो को रोक कर थोड़ी सी चीज़ें देख सकते हो, या फिर अगर आपको देखना है पीडीएफ को अच्छे तरीके से तो आपको जो पीडीएफ है वो भी आपको दे दी जाएगी, वहाँ पर भी आप देख सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार की ये बुक है और आपको केस स्टडी बता देते हैं। देखिए आपका जो नीचे इसमें केस स्टडी है, आपको दोस्तों ये जो पीडीएफ है ग्रुप में आपको मिल जाएगी, वहाँ आप देख सकते हो। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बुकें हैं और कबीर पब्लिकेशन की जो थ्री मार्कर की बुक है उसका भी हमने रिव्यू बनाया था और अभी अन्य जो बुकें हैं वो भी इनकी आने वाली हैं, ठीक है। और यहाँ देखिए ये इनका जो व्हाट्सअप नंबर है, तो आप इन्हें यहाँ पे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। यदि आपको बुक अवेलेबल नहीं हो पा रही है या नहीं मिल पा रही है तो आप वहाँ यहाँ पे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। और कबीर पब्लिकेशन का आप जो है टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो और श्री कबीर पब्लिकेशन आप लिखोगे तो आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। अब यहाँ पे केस स्टडी को जो सोल्व करने की जो टेक्निक है वो यहाँ पे बताई गई है, रणनीति किस प्रकार से आप सोल्व करोगे, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। और आपको कैसे केस स्टडी का उत्तर देना है, जैसे मान लो कि यहाँ एक केस स्टडी दे दे दी गई है, फिर उसमें आपका जो उद्देश्य है, प्रारंभ, उसके बाद में प्रावधान, उसके बाद में सरकारी प्रयास क्या-क्या हैं, ये सारी चीज़ें, और कुछ जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन का आंसर आपको किस तरीके से देना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। तो बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं और कम पेज में आपके बहुत सारी जो चीज़ें हैं कंप्लीट करने का इन्होंने प्रयास किया है। और अभी आप जैसे अन्य पब्लिकेशन की बुक देखोगे तो आपको एथिक्स की दो या तीन बुकें मिलेगी, जिसमें आपकी केस स्टडी की अलग रहेगी, दार्शनिक की अलग रहेगी और थ्योरिटिकल जो पोर्शन है उसकी अलग रहेगी। बाकी इसमें एक ही बुक में सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आंसर बनाने की भी कोई ज़्यादा आवश्यकता नहीं है कि आप बहुत सारी काफ़ी किताब भरे जा रहे हो क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर बना बना के। यहाँ पर आपको बने बनाई चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं।
और ये आपको कुछ प्रैक्टिस सेट दिए हैं, ये पूरी बुक पढ़ने के बाद में आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है अच्छे से। तो लगभग इसमें आप देखोगे 250 पेज में सारी चीज़ें यहाँ पे कंप्लीट कर दी है। I am P I am P चीज़ें आपकी आ जाती हैं, जितने अभी चार पाँच सालों में जो क्वेश्चन आए हैं वो सारे इसमें कंप्लीट हो जाते हैं। तो इसमें गागर में सागर भरने जैसा काम हुआ है और बहुत ही शानदार ये दोस्तों ये बुक है। आप चाहें तो मार्केट में जाके इसका एक बार रिव्यू भी देख सकते हो, आप खुद से भी यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अन्य कोई इंपॉर्टेंट जो चीज़ें रहेगी उसके संबंधित आपको वीडियो बना दिया जाएगा। और हम यहाँ पे जो बुक का रिव्यू करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट रहती है आपके लिए, उसी बुक का हम आ, आपके सामने यहाँ पे रिव्यू करते हैं। और दोस्तों ये पीडीएफ है, आपको ग्रुप में भी मिल जाएगी।